ओम नमः शिवाय, जय माता दी, राधे राधे सभी को स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। मैं हूं आपके साथ स्मिता तिवारी।
धनतेरस या धनत्रयोदशी एक शुभ त्यौहार है जो समृद्धि और धन का जश्न मनाता है। यह त्यौहार दिवाली त्यौहार की शुरुआत का प्रतीक है। धनतेरस को धन्वंतरी त्रयोदशी भी कहा जाता है, जिसका अर्थ है धन या पैसा, और तेरस का अर्थ होता है तेरह, क्योंकि यह हिंदू कैलेंडर के अनुसार कार्तिक माह के तेरहवें दिन मनाया जाता है। धनतेरस इस बार 10 नवंबर 2023 को मनाया जाएगा। धनतेरस दिवाली के पाँच दिवसीय त्यौहार के पहले दिन मनाया जाता है। इस दिन को समृद्धि के दिन के रूप में भी मनाया जाता है। परंपराओं के अनुसार धन और समृद्धि के लिए धनतेरस मंत्र के साथ लक्ष्मी और भगवान कुबेर की पूजा की जाती है। इस दिन शुभ मुहूर्त में सोना, चांदी, पीतल की वस्तुएं, मकान, वाहन, घर के ज़रूरत के सामान आदि खरीदते हैं। धनतेरस के दिन सोना खरीदना शुभ माना जाता है। धनतेरस के अवसर पर आप अपनी राशि के अनुसार शुभ वस्तुएं खरीदते हैं तो आप पर माता लक्ष्मी और कुबेर की कृपा होंगी। साल भर में संपत्ति में वृद्धि होगी, धन की कमी दूर होगी और आपकी किस्मत भी चमकेगी। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में कि धनतेरस पर राशि के अनुसार आपको क्या खरीदना चाहिए जिससे आपके जीवन में कभी पैसों की कमी नहीं आएंगी।
तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा। और जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिख दीजिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि के बारे में। मेष राशि के जातकों को चांदी के आभूषण, सिक्के या फिर बर्तन खरीदने चाहिए। इसके अलावा आप सोना या पीतल की वस्तुएं भी खरीद सकते हैं, इससे आपको तरक्की मिलेगी। अब बात करेंगे वृषभ राशि के बारे में। वृषभ राशि के स्वामी ग्रह शुक्र है, इसलिए आपके लिए चांदी की वस्तुएं खरीदना अच्छा रहेगा। यदि आप हीरा जड़ित कोई आभूषण खरीदते हैं तो वह बहुत ही उत्तम रहेगा। आप अपने बजट के अनुसार चांदी के आभूषण या सिक्के भी ले सकते हैं। अब बात करेंगे मिथुन राशि के बारे में। धनतेरस पर आपको कांसे का बर्तन, सोना आदि खरीदना शुभ रहेगा। पन्ना शुभ रत्न है। इन वस्तुओं की खरीदारी आपके लिए उन्नति देने वाली है। अब बात करेंगे कर्क राशि के बारे में। कर्क राशि के लोगों को चांदी के आभूषण, चांदी के लक्ष्मी गणेश की मूर्ति, चांदी का श्रीयंत्र, मोती की माला, चा-, चांदी में माटी जड़ित अंगूठी आदि खरीदना उत्तम रहेगा। अब बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए धनतेरस पर सोना खरीदना श्रेष्ठ रहेगा। आपके लिए शुभ रत्न माणिक्य है। यदि बजट कम है तो आप उन वस्तुओं को खरीद सकते हैं जिन पर सोने का पानी चढ़ाया गया हो। अब बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि के स्वामी बुध है। आपको धनतेरस पर कांसे या फूल के बर्तन खरीदना चाहिए, इससे आपका बुध ग्रह और मजबूत होगा।
आपका शुभ रत्न पन्ना और मोती है। मोती की माला भी खरीद सकते हैं। अब बात करेंगे तुला राशि के बारे में। तुला राशि के जातकों को धनतेरस पर चांदी के आभूषण, चांदी के बर्तन खरीदना शुभ रहेगा। इससे आपकी धन संपत्ति में वृद्धि होगी। अब बात करेंगे वृश्चिक राशि की। धनतेरस पर वृश्चिक राशि के जातकों को तांबे के बर्तन, चांदी या चांदी के आभूषण खरीदना चाहिए। इससे आपको लाभ होगा। अब बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि के जातक धनतेरस पर सोने के आभूषण, सोने के सिक्के, पीतल के बर्तन आदि खरीद सकते हैं। ऐसा करने से जीवन भर पैसे की कमी नहीं रहेगी। अब बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि के जातकों को धनतेरस वाले दिन आप स्टील के बर्तन या अपने लिए कोई वाहन खरीदना चाहिए। साल भर आपकी उन्नति होगी। अब बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि के जातकों को धनतेरस पर वाहन या स्टील के बर्तन खरीदने चाहिए। उसके बाद चांदी, सोना आदि खरीद सकते हैं। अब बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि के जातकों को धनतेरस पर सोने या पीतल की वस्तुएं खरीदना चाहिए। इससे आपके सुख और समृद्धि में वृद्धि होगी। तो इस तरीके से हमने आपको सारी राशियों के बारे में बता दिया है कि आपको आपकी राशि के अनुसार धनतेरस पे क्या खरीदना चाहिए। तो यह जानकारी आपके लिए लाभकारी रहेंगी। तो आज का वीडियो यही समाप्त होता है। तो जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और इस वीडियो को अपने परिजनों में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। हमारे चैनल पर ऐसी वीडियो आती है। मिलते हैं अगले ऐसी किसी और वीडियो में। ओम नमः शिवाय।